जय सत्य ओम सिद्धाय नमः। आज का विषय है सिद्धावस्था की पूर्वजन्म ज्ञान यात्रा वृतांत। ये श्री सदगुरु बोध पुस्तक का अप्रकाशित लेख है, जिसे मैं शुभम तेवतिया अपनी आवाज़ में पढ़ रहा हूँ। ये घटना भी 80 दशक के मध्य की है। तब उस वर्ष मैं अपने मुख के अंदर ऊपर के तालु में जहाँ कुछ गड्ढा सा होता है, उस स्थान पर तालु चक्र होता है, जिसका संबंध हृदय चक्र से होता है। यो यहाँ से चित्तकाश में प्रवेश होता है। ये सब कुंडली जागरण के उपरांत समयानुसार स्वयं अन्तःप्रेरणा से होते रहते हैं। अन्तःप्रेरणा स्वयं साधक को साधना कराती है, तब वही ध्यान लगता है। ये तालु चक्र तालवीय योग साधना कहलाती है। सामान्यतः योगी इस स्थान में अपनी जिह्वा ऊपर उठाकर अपनी दोनों दृष्टियों को अपने आज्ञाचक्र में एक ज्योतिर्मय शुक्र के रंग के तारे में स्थित करते हुए पद्मासन में बैठकर मन की शक्ति के प्रवाह को अपने आज्ञाचक्र से मूलाधार चक्र तक मनोमय योग से आधा मिनट से एक मिनट तक समय देते हुए मन से अनुलोम विलोम करते हैं। अंत में स्वयं ही ध्यान आज्ञाचक्र में स्थिर हो जाता है। ये प्राचीन योग प्रणाली है, पर मैं उस समय ये विधि नहीं करता था, बल्कि मेरा सीधा ध्यान लगता था। यो मुझे इन सब की समयानुसार विशेष आवश्यकता नहीं पड़ी। तब इस स्थिति में ध्यानस्थ होकर मार्च के आसपास मुझे निम्न दर्शन हुए कि किसी प्रसिद्ध नदी के किनारे बसे एक गांव में एक टूटे फूटे घर को छोड़कर मैं लगभग छोटी आयु में वहां से जा रहा हूँ। तो घर छोड़ते समय मैंने अपने उल्टे हाथ पर उस घर और उसमें लटके एक चित्र को देखता हुआ आगे चला गया। दृश्य बदलता है कि मैं किसी ऐसी जगह हूँ जहाँ एक धूसर रंग की बहुत ऊंची पहाड़ी है। उसके बीच भाग से आता हुआ एक मध्यम परंतु विशाल झरना नीचे गिरता हुआ एक छोटी सी नदी बन आगे कहीं बहता हुआ जा रहा है। बहुत सुंदर स्थान है। वहाँ कोई व्यक्ति या पास में सैदूर तक गांव आदि नहीं दिखाई दे रहा है। तब मैं झरने के पास जाता हूँ तो देखता हूँ कि वहाँ कुछ दूरी पर ऊपर जाने के लिए पत्थरों की पहाड़ में ही एक एक करके कुछ ही सीढ़ियाँ हैं, जिन पर चढ़ना आसान भी नहीं है। पर मैं उन पर चढ़ने को हुआ, तब दृश्य बदला। देखा मैं उस गुफा के अंदर हूँ जिसके मुख्य मुख पर वही झरना बह रहा है। यो ना वहाँ से ना बाहर से इसे कोई देख सकता है।
उस गुफा में अनेक कुछ दूरी पर बैठने के पत्थर के ही भूमि से लगभग ढाई फीट ऊँचे आसन है और देखा कि पास में ही तीन और पहाड़ को खोखला करके बिना द्वार के खुले छोटे से गोल कमरे से हैं। उनमें और मेरे सामने मिलाकर संभव है कुछ ही उपरोक्त आसन हैं। तब मुझे लगा जैसे मैं इस जगह को जानता हूँ और वहाँ सहज मैं एक मुख्य आसन पर बैठ कोई जप ध्यान करता हुआ गहरी समाधि की अवस्था में चेतना रहित हो जाता हूँ। तब दृश्य पुनः आता है कि मुझे उसी ध्यान अवस्था में अनादि आत्मिक ज्ञान का एक के बाद एक प्रश्नोत्तरों के संग दृश्य भी दिखते हैं और समझता हुआ दिव्यता का उदय हो रहा है। तब दृश्य फिर लोप होकर पुनः उभरता है कि अब मेरी कुछ आयु अधिक है और मेरे इधर उधर साधना अवस्था में चार या छह साधक और साधिका हैं जो अपने अपने आसन पर ध्यानस्थ हैं। मैं उनको गुरु की भांति देख रहा हूँ। कुछ समय उपरांत वे सभी ध्यान से उठ गए और तब उन्होंने मुझे बिन बोले केवल अंतर्वाणी में ही इस संबोधन के वत्सस्वामी पुकारते हुए दो प्रश्न किए हैं। पहला, क्या संसारिक भोग से भी योग की प्राप्ति संभव है? दूसरा, दिव्य प्रेम क्या है? तब मैंने उठकर वहाँ दीवार पर चित्र बनाते हुए उन्हें अंतर्वाणी में ही समझाना प्रारंभ किया कि जिस भांति स्त्री और पुरुष बहिर्स्तर पर एक दूसरे के पूरक हैं, ठीक वैसे ही अंतर शरीर इस प्रत्यक्ष पिंड में चंद्र स्त्री और सूर्य पुरुष शक्तियों के रूप में पूरक है। परंतु इनका किसी भी रूप में जब तक संतुलित क्रम से मिलन नहीं होता है, तब तक व्यक्ति और उसका मिलन बहिर और अंतर स्वरूप में खंड और अपूर्ण ही है। ये क्रम नामक विद्या को जानना ही योग है। यो केवल एक सच्चरित गृहस्थी और सदचरित प्रेमिक के जीवन में भी योग और मोक्ष नहीं घटता है और एक सच्चरित अखंड ब्रह्मचारी के जीवन में भी योग और मोक्ष नहीं घटता है। इतने इस क्रम सूत्र को नहीं जान लेता, तब तक सब प्रकार का प्रयत्न व्यर्थ ही सिद्ध होता है, क्योंकि अंतर्जगत में प्रवेश बड़ा कठिन है। मन अपनी दोनों धाराओं को पुनः अपने में लीन नहीं होने देता, उसके लिए अतिरिक्त शक्ति चाहिए। यो जो इस क्रम के द्वारा साधना गृहस्थी में रहकर या गुरु सानिध्य में रहकर करता है, वही इस सुषुम्ना यानी दिव्य प्रेम पथ को प्राप्त कर इस पथ पे चलता हुआ अंत में स्वयं को जानकर सच्चे मोक्ष को, जिसका अर्थ है मैं की अक्षय अवस्था यानी स्वयं के रूप संपूर्ण सत्य को प्राप्त करता है। इतने जिस भी व्यक्ति में देह भान रहता है कि एक मैं हूँ और एक तू है, तब तक वो सच्चे ध्यान में प्रवेश नहीं करता है। यो भारी स्त्री पुरुष का परस्पर भोग मिलन से उत्पन्न ऊर्जा को स्फुरित करने से एक अतिरिक्त शक्तिपात घटित होता है, जिसका उपयोग नहीं जानने से ये भोग से उत्पन्न ऊर्जा व्यर्थ चली जाती है। यो इस संसारी भोग का और उससे उत्पन्न अतृप्त प्रेम का यहीं तक पुनरावृत्ति करते अतृप्त अंत है और दोनों का यहीं तक जन्मांतर रूपांतरित केवल यहीं तक साथ है। और क्रम विज्ञान में परस्पर अंतर और बहिर् अपने से विपरीत शक्ति, जिसका नाम स्त्री या चंद्र और पुरुष या सूर्य है, का सहयोग लेना भर है। अर्थात शरीर की समस्त इंद्रियों के पीछे जो है मन यानी आत्मा की इच्छा, उससे इस भोग के समय जो हो रहा है, जो कर रहे हो, वह मन की दृष्टि से देखना प्रेम ध्यान है। और जैसे ही तुम खंडित अवस्था को प्राप्त होने जा रहे हो, ठीक तभी परस्पर सहमति से इस भोग से बाहर आ जाओ और प्रेम ध्यान करो, तब वो शीघ्र प्रेम समाधि पाता है। वही पति या पत्नी या नाथ या स्वामी है। और जो इस अवस्था में खंडित होता है, केवल शरीर के सुख को ही प्राप्त करता हुआ सदा अतृप्त ही बना रहता है, वही पशु है। और जो इस खंडित अवस्था को बार बार संभालता है, वही इस क्रम साधना के निरंतर अभ्यास से अखंडित अवस्था को प्राप्त होकर सच्चा ब्रह्मचर्य को प्राप्त होता है। यही है दिव्य प्रेम प्राप्ति और पशुपति नाथ और हंस से परमहंस है आदि। यहाँ बहुत सी बातें मेरी स्मृति से समय अनुसार विस्मरण हो गई हैं। इस अंतर्वाणी के कथन की समाप्ति उपरांत मैंने देखा कि उस गुफा में अनेकों स्त्री और पुरुष के युक्त और योगिक चित्रों को उभारती अनेक भोग और योग कलाओं के ध्यान ज्ञान विषयक विज्ञान चित्रों से भर गई है। और साथ ही वहाँ और भी अनेक साधक साधिका उस सबको विस्मय और संतुष्टि से देख रहे हैं और साधनारत हुए हैं। तब दृश्य बदलता है। तब देखता हूँ कि मैं किसी गाँव के तिराहे पर हूँ। वहाँ दो स्थान हैं, आमने और सामने, और दोनों ओर गोबर आदि कूड़ी का ढेर है। मैं उन दोनों स्थानों पर एक एक बार खड़ा होकर संकल्प करता हूँ, ये स्थान पवित्र हो। तो वहाँ उन कूड़ी के ढेरों के नीचे से अनगिनत सर्प निकलने लगते हैं। मैं उन्हें आज्ञा देता हूँ कि तुम ये स्थान छोड़ दो, तो वे अपने बिलों में से ही फुसकारने लगते हैं। ये देख मैंने वहीं एक पीपल के वृक्ष पर बैठे बंदरों को आज्ञा दी कि अरे इन्हें समझाओ तो। वे उन्हें निकाल निकाल कर थूक लगा लगा कर उनके फन भूमि में रगड़ रहे हैं। ये देख मैंने उनसे कहा कि अरे इनकी इतनी दुर्दशा मत करो। तो वे अपनी मनोवाणी में ही मुझे कह रहे हैं कि ये ऐसे ही समझते हैं। तब देखा सब स्वच्छ हो गया।
और तब वहाँ एक पूजा का और ज्ञानदान का स्थान बनाया है। और ऐसा लगा जैसे ये वही गांव है जिसे मैं छोड़कर आया हूँ। और वहाँ एक छोटे लड़के को जो मेरे ही किसी घर से है, उसे उस सेवा में लगाया है। अब पुनः दृश्य बदला कि तब देखा मैं उस गांव से बाहर के कच्चे रास्ते पर बाहर की ओर जा रहा हूँ और तभी पलटकर देखा कि वहीं पूजा के स्थान पर एक सुंदर समाधि बनी है और वहीं छोटा लड़का अब बूढ़ा व्यक्ति बनकर वहां उस समाधि पर चंवर करता हुआ सेवा दे रहा है और उस स्थान पर बड़ा भारी भक्तों का मेला लगा हुआ है। लोग जलगांव के स्वामी की जय घोष का शोर कर रहे हैं। इस सब दर्शन की समाप्ति पर मुझे अपनी देह का आभास होता चला गया और ध्यान भंग हुआ। तब उस समय से लेकर अनेक वर्षों में इन सब तथ्यों पर अनगिनत बार चिंतन करने से ज्ञान हुआ कि ये जो अजंता की गुफा की तरह की कोई प्रारंभिक योग ज्ञान उदय का धार्मिक स्थान था, जहाँ ये सब ज्ञान का चित्रात्मक मेरे द्वारा बना, जो बाद में मूर्तियों के निर्माण से पूर्ण हुआ और मैं वहां से पुनः अपने ही स्थान पर आकर इस दिव्य ज्ञान को भक्तों में बांटता समाधिस्थ हुआ हूँ और आत्मा अजर अमर है। वह अपनी नवीन धर्म यात्रा के लिए आगामी जीवन को प्रस्थान करती है। तब इसी सब चिंतन से वर्तमान का सत्यासमी धर्म ग्रंथ का लेखन संपूर्ण हुआ है। विस्तार से ग्रंथ में ये विषय साधना पढ़ें। आगे और पीछे के कुछ और पुनर्जन्म के दर्शन कालांतर में एक दूसरे में उलझ गए हैं कि उनमें कौन सी घटना किस जन्म की है, आज स्मरण भी नहीं रही है। यो उन्हें आगामी लेखों में समय अनुसार स्मरण आने पर कही जाएंगी। जय सत्य ओम सिद्धाय नमः।